एंजाइटी एक मेंटल हेल्थ से जुड़ी समस्या है, जो आपके मानसिक स्थिति को गहराई से प्रभावित कर सकता है। अक्सर परीक्षा के परिणाम और नौकरी के लिए इंटरव्यू जैसी चीज़ों के वजह से ये समस्या एक डर के रूप में शुरू होता है, जो धीरे धीरे आपके अंदर बाकी स्थितियों के दौरान विकसित होने लगती है। यह एक स्थिति है जो आपको किसी सिचुएशन में फंसे होने पर आप डिसीजन लेने में असमर्थ हो जाते हैं। एंजाइटी होने पर आपको सांस लेने, चक्कर, सिर घूमना, कंपकंपी, पसीने आना और हौंफने जैसी समस्या भी हो सकती है। आज के समय में लोग खुलकर मेंटल हेल्थ पर चर्चा करने लगे हैं, लेकिन इसके साथ ही एक समस्या ऐसी भी है जिस पर लोग अक्सर चुप्पी साध लेते हैं। ये टॉपिक भी बहुत ज़रूरी है, इसे टाल नहीं सकते हैं। वह समस्या है एंजाइटी के कारण होने वाले दस्त। कई लोगों में ये समस्या देखी गई है कि एंजाइटी में पेट में प्रेशर बनना और वो बार बार बाथरूम जाने की ज़रूरत महसूस कर सकते हैं। ये एक चिंता का विषय है और इस समस्या से जूझने वाले आप अकेले नहीं हैं, यह एक आम समस्या है। क्या एंजाइटी होने पर पेट गड़बड़ा जाता है? रिसर्च बताता है कि हाई स्ट्रेस होने की स्थिति पाचन तंत्र को परेशान कर सकती है, जिससे दस्त, कब्ज और पेट में दर्द हो सकता है। दरअसल पेट और दिमाग का गहरा कनेक्शन होता है। दिमाग जैसा महसूस करता है, आपका पेट वैसे ही रिएक्ट करता है। जैसे कि रोमांस के समय आपका पेट अलग तरह से रिएक्ट करता है और हंसने के दौरान अलग तरह से। ठीक उसी तरह आपका पेट एंजाइटी के वजह से आपके पेट का मोशन भी खराब हो जाता है। तनाव और चिंता कोर्टिसोल, एड्रेनालाइन और सेरोटोनिन जैसे हार्मोन को बढ़ाती है। जब हमारी आंतें इस हार्मोन के प्रति प्रतिक्रिया करते हैं तो जवाब में पानी से भरा मल, मतली या कब्ज जैसी समस्याएँ होती है। सेरोटोनिन हार्मोन इस स्थिति में मुख्य भूमिका निभाता है। जब एंजाइटी खत्म हो जाती है तो पेट भी अपने आप ठीक हो जाता है। कैसे रहें एंजाइटी फ्री? एंजाइटी होने पर पेट को इस समस्या से कैसे बचाएँ? इसका समाधान यही है कि हम एंजाइटी को कंट्रोल करें। एंजाइटी के लिए मेडिटेशन और एक्सरसाइज की मदद से आप टेंशन फ्री रह सकते हैं। अगर आपको हर छोटी बड़ी बात पर एंजाइटी होती है तो किसी काउंसलर की मदद लें। एंजाइटी होने पर ये फूड खाएं। पेट और एंजाइटी को शांत करने में कुछ खास तरह का आहार मदद करते हैं, जिन्हें आप अपने आहार में शामिल कर सकते हैं। ग्लूटेन फ्री अनाज, जैसे कट्टू का आटा, जई और quinoa, broccoli, olive oil, probiotic युक्त खाद्य पदार्थ, जैसे ग्रीक योगर्ट, कैफिर और फर्मेंटेड फूड्स, कैफीन मुक्त चाय, जैसे कैमोमाइल, पुदीना और हल्दी।
इन चीज़ों से बचें। अपने पाचन तंत्र पर एंग्जायटी के प्रभावों का मुकाबला करने में मदद करने के लिए आपको कुछ खाद्य पदार्थों और पेय का सेवन करने से बचना चाहिए, जैसे कैफीन, सोडा और मीठा पेय, मसालेदार भोजन, शराब, refined carbohydrate, processed food, high sugar food. ये सभी खाद्य पदार्थ सूजन को बढ़ा सकते हैं, जिससे आपको दस्त और सूजन जैसी पाचन संबंधी समस्याओं का खतरा हो सकता है।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।